हरिओम दोस्तों, मैं Yog Guru Dr Amit Agarwal अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूँ। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि हर व्यक्ति stress से गुजर रहा है, हर व्यक्ति ज़्यादातर anxiety से गुजर रहे हैं, depression से गुजर रहे हैं, स्लीपिंग प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं, इंसोम्निया जैसी प्रॉब्लम आजकल आम हो गई हैं। तो आज के वीडियो में मैं आपको इन सब चीज़ों का बहुत ही खास टेक्निक के माध्यम से इलाज बताने वाला हूं और अगर उस टेक्निक को आप फॉलो करते हैं तो आप देखेंगे कि पहले दिन से ही आपको रिजल्ट अद्भुत मिलेंगे। क्या आप जानते हैं कि आपके थॉट्स ही रियलिटी बनाते हैं, अर्थात जैसा आप सोचते हैं वैसा ही आपके सामने वो परिणाम मिलता है। आपके थॉट्स अगर नेगेटिव होते हैं तो आपके सामने नेगेटिविटी ज़्यादा आती है, और आपके थॉट्स अगर पॉजिटिव होते हैं तो आपके सामने पॉजिटिव ही पॉजिटिव आता है, अर्थात आप पॉजिटिव रहते हैं। इसके पीछे कारण यह है कि आपका जो Subconscious mind है, आप सीधा-सीधा अपने थॉट्स वहां पर ट्रांसफ़र करते हैं। जैसा आप सोचते हैं वैसा ही होता है, ये बात बिल्कुल सत्य है। सामान्य सी बात अगर मैं करूं तो सभी लोग जानते हैं कि जैसे ही रात को हम सोते समय बिस्तर पर जाकर लेटते हैं तो दिन भर के खास तौर से नेगेटिव थॉट्स हमारे मन में चलने लगते हैं और हम उसका चिंतन करने लगते हैं। पॉजिटिव हम नहीं सोचते, ज़्यादातर नेगेटिव ही सोचते हैं। अगर आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं, अगर आप किसी फाइनेंशियली प्रॉब्लम से ग्रस्त हैं, अगर आप किसी परेशानी, पारिवारिक परेशानी से ग्रस्त हैं, तो वही सारे विचार आपके मन में चलते रहते हैं। वो सारे विचार आपके अंदर नेगेटिविटी पैदा करते हैं, क्योंकि वो विचार जाते हैं आपके Subconscious mind में, और उस नेगेटिविटी के साथ जब आप सोते हैं और फिर जब सुबह उठते हैं तो आप उठते हैं उसी नेगेटिविटी एनर्जी के साथ। आपको ध्यान होगा पिछली गहरी श्वास की वीडियो पर मैंने चार केमिकल का जिक्र किया था जो बहुत ही महत्वपूर्ण थे। उनमें पहला था डोपामाइन, ऑक्सीटोसिन, सेरोटोनिन, एंडोर्फिन्स। ये चार केमिकल्स, जैसा कि हम लोगों ने बात की थी कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और सारे सिस्टम के लिए ये चार केमिकल बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो इन्हीं केमिकल का जो बैलेंस गड़बड़ाता है उसमें बहुत बड़ा रोल आपके थॉट्स का होता है। इन चार केमिकल के गड़बड़ाने के कारण आपके मानसिक स्तर पर लगातार एक बेचैनी, एक नेगेटिविटी लगातार बनी रहती है और उसके साथ-साथ वो जुड़ी होती है आपके थॉट से। उस स्थिति में जब आप नेगेटिव एनर्जी के साथ बिस्तर पर जाते हैं, सोते हैं और उन्हीं नेगेटिव थॉट्स में घूमते रहते हैं, तो ना तो आप सुबह फ्रेश उठते हैं, ना आपकी साउंड स्लीप होती है, ना आपकी नींद पूरी होती है, और सुबह उसी नेगेटिव एनर्जी के साथ उठते के साथ आप उस नेगेटिविटी में ही पूरे दिन रहते हैं और आपको जो फ्रेश फील होना चाहिए वो नहीं होता, जिसकी वजह से आप दिन पे दिन तमाम मानसिक रोगों से घिर जाते हैं। तो आज के वीडियो में मैं आपको वही अमेजिंग मिरेकल टेक्निक बताने वाला हूँ कि आप अगर सोते समय इस टेक्निक को मात्र तीन मिनट फॉलो करते हैं, रेगुलर करते हैं, तो आप देखेंगे अद्भुत रिजल्ट मिलते हैं। आप पॉजिटिव एनर्जी के साथ सोते हैं, सुबह पॉजिटिव एनर्जी के साथ उठते हैं, आपको नींद भी गहरी आती है और आप दिन भर फ्रेश रहते हैं। तो आइए देखते हैं कि आपको वो टेक्निक कैसे करनी है। किसी भी आसन में आप रात में सीधे बैठ जाइए, पिलो लगा लीजिए अगर बैठने में दिक्कत हो। अगर आप बैठ नहीं पा रहे हो तो सीधे लेट जाइए और किसी भी पोस्चर में आप सीधे बैठने के बाद अपनी आँखें बंद कर लीजिए और पूरा कंसंट्रेशन अपनी श्वासों के आने और जाने पर बनाइए। श्वासों को सिर्फ धीमा गहरा रिलैक्स के साथ लेना है, सहज रूप से लेना है, कोई प्रयास नहीं करना कुंभक लगाने का, श्वास को लंबा खींचने का, गहरा करने का। बिल्कुल सहज रूप से श्वासों को लीजिए, श्वासों को छोड़िए और एक पॉजिटिविटी का, एक पॉजिटिव एनर्जी का फील करिए। लगातार Subconscious mind में उसको मैसेज को भेजिए कि आप हर श्वास के साथ ऊर्जा का अनुभव कर रहे हैं। हर छोड़े जाने वाली श्वास के साथ आप शांत हो रहे हैं, रिलैक्स हो रहे हैं। पूरी एकाग्रता, पूरे कंसंट्रेशन, पूरी अवेयरनेस के साथ श्वासों के साथ जुड़िए और तीन मिनट तक लगातार श्वासों को ध्यान से देखिए। सिर्फ और सिर्फ आपको अपने मन को अपने श्वासों पर लगाना है और लगातार अपने मानसिक स्तर पर अपने आप को एनर्जेटिक फील करना है, पॉजिटिव फील करना है और अपने मन को एक मैसेज, एक संदेश लगातार भेजना है कि मैं पूर्णतः स्वस्थ हूँ। तो देखा आपने, बड़ी साधारण सी टेक्निक है। तीन मिनट सिर्फ सोने से पहले आपको बैठना है, श्वासों को सहज रूप से देखना है और एक पॉजिटिविटी, एक पॉजिटिव संदेश आपको अपने Subconscious mind में ट्रांसफ़र करना है कि मैं पूर्णतः स्वस्थ हूँ, श्वासें मुझे ऊर्जा दे रही हैं, श्वासें मुझे शांत कर रही हैं और मुझे किसी प्रकार का कोई रोग नहीं है। तो जब आप इस स्थिति में जाएंगे और रात को सोएंगे तो इस पॉजिटिव एनर्जी के साथ सोने के साथ आपको नींद भी अच्छी आएगी और सुबह को जब उठेंगे तब आप फ्रेश फील करेंगे और एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ अपनी सुबह की शुरुआत करेंगे। तो आप इसको करिए, इसके ज़बरदस्त लाभ हैं, ऑलरेडी बहुत से लोग इसको फॉलो कर रहे हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करिए, शेयर करिए। हरिओम।